तो स्क्वेर का आज हम जवाब देखेंगे तो सबसे पहले स्क्वेर का डिफिनिशन क्या है स्क्वेर वो चीजी जिसका लेंथ एंड ब्रेथ दोनों सेम है तो आप देखिए क्या ये स्क्वेर हो सकता है क्या ये स्क्वेर हो सकता है क्या ये स्क्वेर हो सकता है स्क्वेर हो सकता है कि CR pendant eh is crist अरक यह स्क्वेर हो सकता है अब आपको अलग-अलग प्रकार के क्लूस मिलचुके हैं इसके हिसाब से आज दुबारा आप इसके अंदर यह डायग्रम के अंदर कितने स्क्वेर हैं कालकुलिट करें मैं समझता हूं कि आज तक आपको सही जवाब मिल गया होगा और इसकी सही आंसर कल तक हम discover करेंगे ये हमारे paradigm square को count करने के paradigm को completely challenge करेंगा और हम लोग सही दिशा में सही आंसर पर कल तक पहुच पाएंगे